लोक्षभा चुनाओं के बाद लगातार देश में एवियम और चुनाओं की पारदर्सिता को लेकर शवाल खड़े किये जा रहे है इन सब के बीच एपियाई के रश्टिया देख्च भी सोसल मीडिया के माध्यम से भारत में व्यापक चुनाओं सुधारों को लेकर अपना मार्ग दरसन दे रहे है हाली के दिनों उन्होंने मानवतवादी मीडिया सेंटर के जरिये फेस्बुक लाईउ में लोगों के तमाम सवालों का जवाब दिया इनमें कुछ सवाल बहुजनों की लिडर्शिप को लेकर भिकिये गए खासकर ईवियम के मुद्दे पर बामसेप और वामन मेसराम के बारे में कुछ लोगों ने सवाल करते विए उनका साथ देने या लेने जैसे सवाल किये जिसके जवाब में विजय मानकर ने कुछ महतुपुर्न बातों का जिक्र किया उन्होंने बामसेप और वामन मेश्राम जी का रिस्पेक्ट करते वे कहा कि EBM मुद्दे का समाधान भारत बंद करने या सुप्रिम कोड जाने से भी नहीं आएगा क्योंकि इसका समाधान केवल पार्लेमेंट से ही आ सकता है उन्होंने इसके साथ ही मेश्राम जी को विज्ञानिक तरीके से सोच विचार करके कारे करने की वी सला दी पर मैं ये मानता हूं कि उनका मेथड साइंटिफिक नहीं है तो उनको थोड़ा scientific method अगर adopt करेंगे, तो जादा अच्छा result आएगा, देखे मेने ती, दो साल पहले message बिजवाया था, कि ये जो वावन में श्राम जी ने जो सुप्रीम कोट में जो EVM का जो petition डाला था, रिट petition डाला था, उसका एकॉपी जो है वो मेरे पास में बिजवाया और मेसज प्रापर गया था, मैं चाहता था कि उस पॉटिशन को में स्टेडू करूँ, हो सकता दो पॉजिव चीज़े में उसमें कॉंटिब्यूट करता, उनके ही नाम से पॉजिव पॉजिव चीज़े में उसमें कोई दिक्कत नहीं होता, तो शायद थोड़ा जाद अगर मुव कर दिया जाए, तो बहुत बड़ा बिल नहीं है, वो एक क्या चार पंच पीच का बिल है, पचिस्ती सेक्शन भी उसको अमें नहीं करना और रूल्स को, तो वो जो है पालामेंट में अगर मुव होता, और कॉंग्रेस को भी कंपल करते तो उस समें में, MPs का इ साइन्टिफिक बनाने की जुरूरत है, अधर्वाइस बहुत सारा समय वेस्ट हो जाएगा, अभी आप भारत बंद को कहां, अभी आप रोट पर रहे ठीक है, कभी-कभी देमांस्टेशन करना पड़ता है, पर क्या आपको लगता है उससे यह सलूशन आ जाएगा, बोधिसिल कठाने जी कुछे, अगर उसका यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट नहीं होगा, यूमन कैपिटल डेवलपमेंट नहीं होगा, तो बिचारे यूवा बेरोजगार, अभी 7-90 लाक लोग बेरोजगार होगे, क्यों? क्योंकि हमने हमारी एकोनोमी को इस कंडिशन में लाया कि हम उनको जॉब्स नहीं प्रोवाइड कर पा रहे है, उनको एजूकेशन दे कि अभी 23% केवल हाईर एजूकेशन का हमारा परसेंट जबकि 75% के उपर होना चाहिए, इंजिनेरिंग का क्या हाल है, 100% सीट में अभी लगबग 40-50% से ज्यादा सीट कम हो गई है, जो लड़के उस सीट में भी पढ़ रहे हैं, उनको जॉब्स नहीं मिल रहा है, तो you see the demographic dividend, unless you develop the human capital, human capital जब तक डेवलप नहीं करेंगे, उसके लिए higher education को आपको सस्ता करना पड़ेगा, उसमें reservation को proper expand करना पड़ेगा, फिर उसको वहीं से job oriented policies बना के वहीं से उनको जॉब्स म हमारे पास जो demographic dividend है, जो काम करने वाली population है, साथ साल तक के, तो उनका जो है वो हम utilization कर सकते हैं, and already it is there in the policy of API, but my dear, it would require a government, it will not require a person who goes one night and at the 8 p.m. he says, okay my dear, I have come and I have demonetized the 86% of the you see currency, I have declared it as an illegal tender now, तो ऐसा करने से यह नहीं होगा, तो ठीक है अभी तो यह government को यह वाव ने भी चुन हैं, तो इसको थोड़ा BR कीजिए, और 24 तक के मैं को जो काम करना में तो करी ना हूँ सब के लिए, देश के लोगों के लिए.